हम लोग बात कर रहे थे भौतिक भूगोल के बारे में और इसमें लास्ट क्लास में हम लोगों ने वलन के बारे में बात की थी और विस्तार से चर्चा की हुई थी। आज की इस क्लास में हमें भ्रंश के बारे में बात करनी है, फॉल्ट के बारे में बात करनी है। और भौतिक भूगोल में आप लोग भ्रंश हो, वलन हो, इन सब के बारे में पढ़ते रहते होंगे। भ्रंशोत पर्वत के बारे में पढ़ते होंगे, भ्रंश घाटी के बारे में पढ़ते होंगे। तो एक सामान्य चर्चा हम लोग कर लेते हैं। और एक बात याद रखिएगा, ये सभी क्लासें आपकी UPSC और आपकी स्टेट PCS प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए कवर की जा रही हैं और इसके लिए एक सेपरेट प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है जिसका नाम रखा गया है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। और इसमें सभी सब्जेक्ट जो भी प्रीलिम्स में आते हैं उनकी क्लासें एक एक करके आपको मिल जाएंगी। और आप में से बहुत सारे लोगों का ये भी सवाल रहता है, क्या ये क्लासें और भी वन डे एग्जाम होते रहते हैं जो स्टेट लेवल पर होते हैं या सेंट्रल लेवल पर होते हैं, उनमें भी महत्वपूर्ण हो सकती हैं? तो देखिए, बिल्कुल हो सकती है। आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी करें उसका सिलेबस उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिए। अगर भौतिक भूगोल से आपकी परीक्षाओं में भी क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं तो ये क्लासें बेझिझक आपके लिए भी महत्वपूर्ण हो सकती हैं। अब बात आती है कि ये भ्रंश फॉल्ट होता क्या है। आप देखिए कि कोई पेन लीजिए आप लोग, कोई एक ऐसी वस्तु लीजिए और मान लीजिए कि आप देखिए इस तरह से ये वस्तु है, प्लेट मान लीजिए, ठीक है, या ऐसे आप लोग पठार मान लीजिए, पर्वत मान लीजिए, जो मैं अब आप देखिए कि इस तरफ खींच रहा है, इसमें दबाव पड़ रहा है, इस तरफ भी बल लगा हुआ है और इस तरफ, तो आप देखेंगे बीच में से जो टूट जाती है, दरार पड़ जाती है, इसे ही आप लोग भ्रंश कह देते हैं। इसे ही आप लोग क्या कह देते हैं, फॉल्ट कह देते हैं। और यहाँ आप लोग एक पिक्चर भी देख रहे होंगे, देखिए दरार पड़ गई, इसे ही आप लोग क्या कह देंगे, फॉल्ट पड़ गया, भ्रंश पड़ गया। लेकिन आप लोग सभी जानते हैं कि ये तो एक साधारण परिभाषा हो गई समझने के लिए, लेकिन ये परीक्षा में तो आप लोग नहीं लिख सकते हैं। तो परीक्षा में आप लोग ये परिभाषा लिखिएगा, जब भूपटल के किसी एक भाग में संपीड़न है तो किसी अन्य भाग में तनाव पैदा हो जाता है और तनाव से भ्रंश उत्पन्न होता है। और जब तनाव की शक्ति चट्टानों की सहन शक्ति से अधिक हो जाती है तो चट्टानें चटक जाती हैं, दरार पड़ जाती है और भ्रंश पैदा हो जाता है। और भ्रंश से चट्टानों में दरार पड़ जाती है और सामान्यतः दरारें कुछ सेंटीमीटर की चौड़ी होती है, परंतु कुछ दरारें कई मीटर चौड़ी भी होती हैं और अधिक चौड़ी दरारों को विभंग अथवा विशेष भंग के नाम से जानते हैं आप लोग।
एक और परिभाषा आप देखते हैं, जब भी प्लेटों में खिंचाव अधिक बढ़ जाता है, यानी कि शिलाओं पर दोनों ओर दबाव पड़ता है, उनकी सहन शक्ति के बाहर हो जाता है, तब शिलाएं अनेक प्रभावों से विस्थापित हो जाती हैं, टूट जाती हैं और एक ओर की शिलाएं दूसरी ओर की शिलाओं की अपेक्षा नीचे या ऊपर खिसक जाती हैं या आसपास चली जाती हैं, और इसे ही आप लोग फॉल्ट या भ्रंश कह देते हैं। ठीक है, अब भ्रंश की शब्दावली की बात करें तो भ्रंश तल, और देखिए ये आप लोगों को एक चित्र दिख रहा होगा, ऊपर का उठा हुआ भाग, ये नीचे धसा हुआ भाग, ये आप देखेंगे विभंग तल हो गया, विभंग से संबंधित शब्दावली, पाव भीति हो गया, भ्रंश तल, फॉल्ट प्लेन, भ्रंश के कारण जिस तल के सहारे चट्टानें टूटती हैं उस तल को भ्रंश तल कहते हैं, और यह तल लंबवत या किसी तथा किसी कोण पर झुका हुआ हो सकता है। और भ्रंश तल का नमन अगर आप देखें तो भ्रंश तल द्वारा क्षितिज दिशा पर बनाए गए कोण को तल का नमन कहते हैं। क्या कहते हैं? तल का नमन कहते हैं। और उत्क्षेपित अथवा अधक्षेपित खंड, चट्टानों का जो भाग ऊपर उठ जाता है उसे हम लोग उठा हुआ खंड कहते हैं, और जो भाग नीचे धस जाता है उसे धसा हुआ खंड कह देते हैं। ठीक है, और लटकती भीति, विभंग तल के ऊपर की पृष्ठ को लटकती हुई भीति कहते हैं। पदभीति, विभंग तल के निचले निचले पृष्ठ को पदभीति कहते हैं। आप लोग एक बार कुछ और चित्र देख लीजिए आप लोग। देखिए ऐसा नहीं है कि किसी भी तरह से आप देखिए ऊपर आप देखिए साधारण भ्रंश होगा, या ये एक प्लेट इस तरफ जा रही है, एक भाग इसका, एक भाग इस तरफ जा रहा है। ठीक है, ऊपर नीचे आप देख रहे हैं खिसक रहा है। ये आप देखिए दाई पास गति रूपांतर भ्रंश हो गया, ये ऊपर ये नीचे इस तरफ को। ठीक है, संपीड़न ये आप देख लीजिएगा, ये वाम पार्श्व देखिए यहां भी देख लीजिए आप लोग, नीचे की ओर ऊपर की ओर जा रहा है, यही है प्रकार इसके। तो सामान्य भ्रंश की अगर हम लोग बात करें, नॉर्मल फॉल्ट, जब भ्रंश तल के दोनों ओर के भूखंड एक दूसरे की प्रतिकूल दिशा में खिसकते हैं तो उनके मध्य की दूरी बढ़ जाती है, इसे ही सामान्य भ्रंश कहते हैं। कहने का मतलब आप देखिए कि सीधा सा ए है, आप देखिए कि ए एक तरह से मान लीजिए पर्वत मान लीजिए, जो भी मानना हो, और इसमें आप देखेंगे कि एक तरह से इस तरफ ए इस तरफ चला जाएगा और बीच में जो भ्रंश पड़ेगा ना, फॉल्ट पड़ेगा ना, दरार पड़ेगी ना, इसे ही साधारण फॉल्ट कह देते हैं, यानी कि एक दूसरे के विपरीत खिसक जाती हैं।
उत्क्रम भ्रंश, जब भ्रंश तल के दोनों ओर के भूखंड एक दूसरे की ओर खिसकते हैं तो उनके बीच की दूरी कम हो जाती है, इसे आप लोग उत्क्रम भ्रंश कहते हैं। क्षेप भ्रंश, जब भ्रंशित भूखंड एक दूसरे के ऊपर चढ़ जाते हैं तो क्षेत्र की रचना होती है और इसे ही क्षेप भ्रंश कहते हैं। सोपानी भ्रंश, जब किसी भूभाग में कई समानांतर भ्रंश इस प्रकार बन जाती हैं कि भूभाग कई पतली पट्टियों में टूट जाता है जिनसे ढाल की दिशा एक ही एक ही रहे तो वह सीढ़ियों जैसा भ्रंश दिखाई देता है, जिसे सोपानी भ्रंश कह देते हैं। आप देखिए इस तरह से बना, फिर आपने देखा होगा इस तरह से नीचे बनता जा रहा है, फिर इस तरह से, तो ये सीढ़ियों नुमा हो जाएगा ऊपर, ठीक है, तो उसी की बात हो रही है। पार्श्वीय अथवा नतिलंब लंबी सर्पण भ्रंश, जिस भ्रंश में गति मुख्य रूप से क्षैतिज दिशा में क्षैतिज दिशा में हो उसे आप लोग देखेंगे, उसे पार्श्वीय भ्रंश कहते हैं। इस प्रकार के भ्रंशों में कगार नहीं बनते और यदि बनते भी हैं तो वे बहुत कम ऊंचे होते हैं। और भ्रंश रेखा में कभी भी कभी कुछ दूरी तक नदियां नदियां बहती हैं या लंबी खाई सी बन जाती है। ये देखिए भ्रंश घाटी, इसमें आप देखिए दोनों ये इस तरफ और इस तरफ बराबर है, ये नहीं, इनमें कोई बदलाव नहीं हुआ, ये नीचे धंस गया, ठीक है। तो और आप देखिए यहाँ भ्रंश पर्वत इन दोनों में बराबर है, लेकिन आप देखिए ऊपर ये उठ गया तो भ्रंश पर्वत हो गया। ये पार्श्वीय भ्रंश है, देखिए एक दूसरे के। भ्रंश जनित भू आकृतियां अगर आप देखें, भ्रंश से अनेक प्रकार की भू आकृतियां बनती हैं, जिनमें भ्रंश पर्वत हो गया, भ्रंश घाटी सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। और पृथ्वी पृथ्वी आंतरिक पृथ्वी की आंतरिक शक्तियों के कारण पृथ्वी की पपड़ी पर दरारें पड़ जाती हैं और ये दरारें भूगर्भ में काम कर रही तनाव की शक्तियों की लंबवत दिशा में कार्य करने से पड़ती हैं। इन शक्तियों के प्रभावाधीन यदि एक ओर का भाग उठ ऊपर उठ जाए अथवा किसी क्षेत्र के आसपास के भाग नीचे धंस जाए तो ऊपर उठा हुआ भाग भ्रंश पर्वत कहलाता है। आप लोगों ने देखा ना उसी तरह। और इन पर्वतों के शीर्ष समतल और किनारे तीव्र भ्रंश कगारों से सीमित होते हैं। फ्रांस का बॉ बॉस्जेस और जर्मनी का ब्लैक फॉरेस्ट पर्वत इसके सबसे उत्तम उदाहरण किसके? भ्रंश पर्वत के। भारत का विंध्याचल व सतपुड़ा और पाकिस्तान की साल्ट रेंज भी इसी प्रकार के उदाहरण है। भारत में भी भ्रंश पर्वत के उदाहरण आपको देखने को मिल जाएंगे। दो दरारों के बीच वाले भूभाग के नीचे धंस जाने से भ्रंश घाटी बनती है और यूरोप में राइन नदी की घाटी भ्रंश घाटी का सर्वोत्तम उदाहरण है। ये उदाहरण कई बार आप देखते हैं कि पूछ लेता है। और इसकी एक और वॉर्सेस पर्वत और दूसरी ओर ब्लैक फॉरेस्ट पर्वत है और इसकी सबसे बड़ी भ्रंश घाटी अफ्रीका की महान भ्रंश घाटी देखने को मिलेगी। और इसकी लंबाई की अगर हम लोग बात करें तो 6400 किलोमीटर, गहराई लंबाई इसकी 6400 किलोमीटर, गहराई छह हज़ार माफ़ करिए छः सौ दस मीटर और चौड़ाई पैंसठ से पंचानवे किलोमीटर है। और भारत की नर्मदा नदी भी भ्रंश घाटी में बहती है। और इसको उत्तर में आप देखेंगे बिंद पर विंध्यन पर्वत देखने को मिलेगा और दक्षिण में सतपुड़ा पर्वत भ्रंश पर्वतों के उदाहरण है ये। दामोदर नदी भी भ्रंश घाटी में ही बहती है। भ्रंश घाटी में पार्श्व देख तीखे ढाल वाले और लगभग लांबिक होते हैं, परंतु पुरानी भ्रंश घाटियों के पार्श्व मंद ढाल वाले भी हो सकते हैं। ये आप देखिए राइन घाटी हो गया, ये बॉसजेस और ब्लैक फॉरेस्ट पर्वत हो गए, ग्रेनाइट चट्टाने, नवीन चट्टाने, मृत्तिका, विभिन्न प्रकार की परतदार चट्टाने, तो ये उदाहरण है एक तरह से, ठीक है। यहाँ भी कुछ आकृतियां हैं, इन्हें भी आप लोग देख सकते हैं। एक कार्स्ट स्थलाकृति निक्षे निक्षेपात्मक आकार, ये स्टेले, ये आप लोग देखिएगा, ये आप देखेंगे स्टेलेक्टाइड, हेलिकटाइड और ये आप देखेंगे स्टेलेकमाइट और ये स्तंभ आप लोगों को देखने को मिलेगा। और नीचे कुछ पॉइंट हैं। बहिर्जात बल, अंतर्जात बल रचनात्मक कार्य करते हैं और भूतल पर विषमताओं को जन्म देते हैं। उदाहरण के लिए आप देखते हैं बलन तथा भ्रंश से विभिन्न प्रकार की भूआकृतियां पैदा होती हैं और भूकंप तथा ज्वालामुखी भूपृष्ठ को बड़े पैमाने पर प्रभावित भी करते हैं। इसके विपरीत बाह्यजात बल अपनी अपरदन और निक्षेप की क्रियाओं से भूपृष्ठ पर विषमताओं को समाप्त करके समतल भूमि का निर्माण करने का प्रयास करते हैं। अंतर्जात मतलब बल कहने का मतलब है कि अंतर से लगने वाले बल, बाहरजात मतलब बाहर से लगने वाले बलों की बात हो रही है। और इस प्रकार बाह्यजात बल अनाच्छादन का काम करके नवीन स्थलाकृतियों का निर्माण करते हैं। बहिर्जात बल अथवा शक्तियां मुख्य रूप से दो प्रकार की होती है, जिन्हें क्रमशः स्थितिक और गतिशील शक्तियों के नाम से पुकारते हैं आप लोग। स्थितिक शक्तियों में अपक्षय हो गया, गतिशील शक्तियों में अपरदन, परिवहन, निक्षेप प्रमुख हैं। अपक्षय तथा अपरदन के संयुक्त प्रभाव को अनाच्छादन कहते हैं और कुछ विद्वान बेहद क्षरण को भी अनाच्छादन में ही सम्मिलित करते हैं। तो ये कहानी हो गई भ्रंश की। सीधी सी बात आप लोग समझिएगा, भ्रंश यानी कि फॉल्ट कहने का मतलब है कि बीच में से दरार पड़ जाना, ठीक है। और जब तनाव पड़ेगा, तनाव लगेगा, दबाव बढ़ेगा, तो आप देखिए कि बीच में दरार पड़ ही जाएगी, स्वाभाविक सी बात है। चलिए अगली क्लास में हम लोग मिलते हैं, छोटी छोटी क्लास हैं। अपक्षय अगला हमारा टॉपिक है अपक्षय, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे, चर्चा करेंगे, ठीक है।